तो नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं कुनाल जैनिमल प्लैनेट और मैं हूं कुनाल आपके साथ अच्छत पे बैटे थे तो आपको सचा थोड़ा दा शौक करा दे हलाकि आज इन कबूतरों का शौक आपको नहीं करा रहे हैं आज आपको जो शौक कराएंगे वह बहुत स्पेशल कबूतर का शौक है जो कि इस लॉफ्ट में है बच्चा निकला हमारे घर पे हमारे घर का बच्चा है उसका शौक कराएंगे तो उस बच्चे का नाम जो हमने रखा है ब्लैक मंबा तो इस वीडियो को आखरी तक देखिए और आपको मिलवाते हैं ब्लैक मंबा से तो भाई अब आपको ब्लैक मंबा से मिलवा देते हैं जादा वेट नहीं करवाएंगे आपकी तो फुल्दी भाई ब्लैक मंबा को लेया वह बैठा हमारा ब्लैक मंबा दाना चुक चुक है और ऐसा कबूतर आपने बहुत कम देख रखा होगा आतमे नहीं आएगा वैसे क क्योंकि हम आप में लगाते नहीं कबूतरों को बट फिर भी आप लोग के लिए वीडियो में तो हमने लेकर आना ही था इसको तो भाई ये कबूतर है इसका रिंग नंबर क्या गुल्दी भाई इसका रिंग नंबर है ये मैरे घर की ब्रीडिंग है दोस्सो सत्रा रिंग नंबर का ये बच्चा है ब्लैक मामबा इसका नाम रखा गया धन्ने वाले कबूतरों में से अपने निकाला था और मेनत हमारी है क्योंकि मैंने इस हिसाब से जोड़ा लगा है काफी अलग तरीक इसको ब्राइक मंपा इसलिए बुला गप यह। उसे को पैसे साफ होताए आनकesting पह। एक आम एक प्यार की ह। चोंच भी काली है और इन फैक्ट अगर मैं आपको एक बड़ी मास चीज दिखाऊं ब्लैक मांबा नाम रखा है इसका पंजे देखिए आप इसके दोस्तो ऐसे पंजे आपने बहुत ही कम कबूतरों के देखे होंगे और एक बार पंजे के ठीक से दिखाते हैं आपको यह देखिए यह पंजे है भाई कबूतर गया बिरकुल काले पंजे है सबकुछ काला है कबूतर का आंखों से लेकर पल्कों से लेकर सारा कुछ जो बॉड़ी पार्ट होने चीजी है वो सबकुछ इसका काला है और इसका मुह कुल दीब खोल के दिखाएगा मुह भी अंदर से इसका काला ही है इसकी जुबान जो है वो जुबान भी इसकी काली है ये देखिए आगे से जो इसकी जुबान है जुबान की जो टिप है वो भी काली है तो इस कबूतर के अंदर का सब कुछ काल है और बहुत शांदर कबूतर है कुल्दी भाई पर एक बार खोल के दिखाई हूँ इसके पर देखें भाई क्या चोड़े चोड़े गजब के पर है अभी ये जीरो कली का ही बच्चा है पहली कली इसकी आ रही है और पर देखें दूसी साइट से भी पर दिखा देते हैं आपको इसके तो भाई ये है हमारा ब्लैक मंबा इसका सब कुछ काल है और पंजे एक बार ही मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ पंजे देखिए आप कबूतर के एक बार ऐसे पंजे बहुत बहुत रेरली मिलते हैं और इस टाइप का कबूतर भी बहुत कम देखने को मिलते हैं आपको और इसकी बैठक में आपको और दिखाता हूँ छोड़ के एक बार यह हमने उड़ाना शुरू करा हुए भाई और यह दूसरी फटक में हमारे पास पान घुंटे उड़ चुक है यह है हमारा ब्लैक ममबा मिस्का इसका सारा कुछ जो है वह ब्लैक की ब्लैक है पंजे देखे आप बैठक देखे चटक कपूधर में वह देख यह मारा ब्लैक ममबा है बाकी भी बच्चे हैं जो हमने अपने घर के निकलवा रखे हैं लेकिन यह सब में अलग बच्चे इसके पंजे देखें आप तो अगर आपको ब्लैक मांबा पसंद आया हो तो कमेंट करें वीडियो के अंदर आपको हमारा ब्लैक मांबा कैसा लगा और भी ऐसे बच्चे निकलते जाएंगे तो आपको जरूर दिखाएंगे यह एक एक्सपेरिमेंट था यह कुछ जोडों में मैंने अपना तड़का लगाया अपने हिसाब से ब्रीडिंग कराई है तो अगर पसंद आया हो तो बताना और इसकी उड़ान अभी देख रहे हैं मैक्सिम्म कितनी रहती है जहां तक की मेरे को उमीद है शाम तक की उड़ान रहेगी और चार-पांच भड़कों में यह बच्चा शाम तक आ जाना चीए और अगर एक्सपेरिमेंट कामियाब रहते है तो और ऐसे बच्चे जरूर बनवाएंगे यह नॉर्मल तरीके से जो और जैसे भी अगर इन असल कामियाब होती है तो आगे चलके जो है सारे बच्चे यही बनवाए जाएंगे और यही परिवान हम आगे कंटिन्यू करेंगे क्योंकि यह बच्चे इतने बढ़िया हैं भार भी रुकेंगे और घर भी रुकेंगे तो अगर आप ब्लैक मामब कि सारी जो आगे चलकर भी उड़ान है कितना उड़ता है कितने फटक में कितना आता है यह सारी चीज आपको जो है दिखाई जाएगी और यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद